हम जे सूवड नेक्स टोपिक है हमारा food from plants की जो plants वागरा हैं उस से food हमें कैसे मिलता है फर्स लाइट देखो growing plants मतलब plants को grow करना उगाना plants को लगाना rear animals rearing animals means animals को पालना इन दोनों को किस चीछ के लिए करेंगे हम, food के लिए, खाने के लिए, clothing के लिए और अधर जो useful हमें product में लेंगे उसको क्या बोलेंगे agriculture मतलब plants को लगाना और animals को पालना किसी भी useful product के लिए उसको बोलेंगे agriculture next फिर plants of same kind मतलब जो भी plants हैं जो पौदे पेड़ पौदे वगह रहा हैं same kind के अगर लगा दे हम किसी बड़ी जगह पे, large scale पे उससे क्या मिलेगा फिर वही चीज़े मिलेंगे food, clothing या useful products उसको बोलेंगे crops इसकी examples हैं अगर several plants मतलब काफी सारे plants अगर maze के हम grow कर दें maze में समक्य के grow कर दें किसी large field पे, बहुत बड़ी field पे grow कर दें तो वह फिर क्या बन जाएगा, crop of maze बन जाएगा वह फिर, maze की crop बन जाएगी वह next, examples of food crops, जो food crops हैं वह कैसी होंगी, firstly इसकी examples है, cereals cereals में आ जाएगा, rice, wheat, maze, यह सारी चीज़ें cereals में आ जाती हैं फिर पलसी दालें जो आप खाते हो वह आ जाती हैं, examples, उर्द, अरहर, एंड, moong bean, moong की दाल जो होती है, वह सारी दालें इसमें आ जाएगी फिर fruits वगरा, mango, apple, banana, यह भी सारे इसमें आ जाएगे, food crops की example में, और vegetables, vegetables में देखो, spinach, पालक, potato और onion, यह सारे vegetables में आ जाएगे यह सारा paragraph था, कि food हमें plant से कैसा कैसा मिलता है, वह सारा कुछ किया था हमने फिर इसके बाद, जो growing season है, plants का, उसके हिसाब से, crops जो इंडिया में grow करी जाती हैं, उसको हम दो parts में categorize कर सकते हैं, दो parts में उसको बांड सकते हैं first crop है, खारीफ crop, next crop है, rabi crop, यह season के according हम दो parts में इसको बांड सकते हैं, crops को, खारीफ और rabi crops जो firstly, खारीफ crop होंगी, वो plant की जाएंगी जून में, जून के मन्त में यह लगाई जाती हैं, और फिर harvest की जाती हैं, मतलब बाद में इसकी पैदावार पूरी complete हो जाती है, अक्तूबर में पूरे इसको harvest कर सकते हैं, हम काट सकते हैं इसको, अक्तूबर तक examples वगरा इसकी आजाएंगी फिर, arise, चावल वगरा, maize, maize पड़ा था अपने मक्का, cotton and crown nut यह इसकी examples आजाती हैं, खारीफ crops की फिर next rabi crops, जो rabi crops हैं, वो plant की जाती हैं, November में, मतलब लगाई जाती हैं, November में, और बाद में काटी जाती हैं, harvest की जाती हैं, April के month में harvest की जाती हैं, इसकी भी example wheat, barley, pea and gram यह इसकी rabi crops की examples आजाएंगी